द्रौपदी जी कौन सा शैम्पू लगाती होंगी? आज के ज़माने में अगर हमारे बाल गंदे होते हैं, हम शैम्पू खरीद के लाते हैं, अपने बालों पे लगाते हैं, फिर धो डालते हैं, सुंदर चमकीले बाल। पर उन दिनों में सीता जी के बाल, द्रौपदी जी के बाल, इसका रहस्य क्या था? इतने सुंदर बाल, ये था एक जादुई फल। पर इसके लिए स्वर्ग लोक पाताल लोक का चक्कर नहीं लगता था। भारत के तो हर जगह उगता था। सोप नट ट्री यानी कि रीठा का पेड़, आज भी गांव-गांव में, शहरों में, गलियों में आपको ये पेड़ मिलेगा और इसके बेर कुछ ऐसे होते हैं। तो कैसे इस्तेमाल करें? आप रीठे के बेर और शिकाकाई लो, इसका पाउडर बनाओ, फिर उसका एक पेस्ट बनाकर सिर पे लगा लो, 15-20 मिनट तक रखो, फिर पानी से या हल्के से शैम्पू से अपना बाल धो डालो और देखो इसका चमत्कार। बाल झड़ना कम, डैंड्रफ गायब और स्वस्थ चमकीले बाल आपके, वो भी बिल्कुल नेचुरल तरीके से। यही तो था द्रौपदी जी के बाल का राज। Thanks for watching. KseKoshish.